आज हम करेंगे कक्षा दस का विज्ञान प्रकाश का परावर्तन का अगला टॉपिक, ठीक है। देखो, समतल तथा अवतल और उत्तल दर्पण की पहचान कितने तरीकों से होती है? तो तीनों प्रकार के दर्पणों की पहचान दो तरीके से होती है। पहला स्पर्श करके, दूसरा प्रतिबिंब को देखकर। पहला हमारे पास टॉपिक क्या आता है, स्पर्श करके, ठीक है। तो देख लो, जिसका परावर्तक तल उभरा हुआ होता है उसको हम कहते हैं उत्तल दर्पण, और जिसका परावर्तक तल दबा हुआ होता है उसको कहते हैं क्या, अवतल दर्पण। जिसका परावर्तक तल समतल होता है उसको हम समतल दर्पण कहते हैं। आगे जो हमारे पास टॉपिक आता है, देखो दूसरा जो हमारे पास पॉइंट आता है कि प्रतिबिंब को देखकर किसी दर्पण के पास वस्तु को लाकर फिर उस वस्तु को दर्पण से दूर ले जाते हैं। यदि वस्तु का प्रतिबिंब बढ़ता जाता है तो वह दर्पण कौन सा होता है, तो अवतल दर्पण होता है। तथा जब वस्तु के प्रतिबिंब का आकार घटता जाता है तब वह दर्पण जो होता है उत्तल दर्पण होता है। और यदि जब प्रतिबिंब का आकार स्थिर हो जाता है तब वह कौन सा दर्पण होता है, समतल दर्पण होता है, ठीक है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक समय तक पहुंच सके।